अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हम लोगों ने पढ़ना है Mendel's law of independent assortment. पहले हम पढ़ चुके हैं मेंडल्स लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। उसके अंदर हमने जो है वो एक कैरेक्टरिस्टिक को स्टडी किया था जो कि थी सीड की शेप, ठीक है। अब इसके अंदर आज जो है वो हम दो कैरेक्टरिस्टिक्स को एक साथ स्टडी करेंगे, जो कि है सीड की शेप और सीड का कलर। जो लॉ ऑफ सेग्रीगेशन है उसके अंदर सिर्फ पता चला था कि हमारे पास जो जीन्स के पेयर होते हैं यानी कि अलील्स होते हैं वो हमारे पास डिफरेंट हो सकते हैं और वो डिटरमिन करते हैं कि आगे आपकी सीड की जो शेप है वो क्या होगी, ठीक है। यानी कि अगर आपके पास एक गेमीट है उसके अंदर आपके पास जो है वो सॉरी जो आपका ऑफस्प्रिंग है जाइगोट है उसके अंदर जो है वो क्या होमोजाइगस राउंड होगा तो वो राउंड होगा, अगर उसके अंदर तो उसकी सीड शेप राउंड होगी। अगर उसके अंदर रिसेसिव ट्रेट होगा, होमोजाइगस रिसेसिव होगा तो वो हमारे पास रिंकल्ड सीड शेप देगा, और अगर वो हेटेरोजाइगस होगा उसके अंदर कैपिटल आर स्मॉल are होगा तो वो हमारे पास तब भी राउंड राउंड शेप देगा, लेकिन वो क्या होगा हमारे पास हेटेरोजाइगस होगा। आज हमने जो है वो सीड शेप और सीड कलर दोनों को देखना है। जैसे हमने पहले जो है वो सीड शेप को आ, की बात की थी कि हम उसको रिप्रेजेंट करते थे capital R and small R से। कैपिटल आर हमारे पास जो है वो राउंड शो करता था और स्मॉल are wrinkled. तो इन दोनों जो वो अलील्स के जो वो तीन पेयर्स बन सकते हैं, यानी कि capital R capital R, capital R small R and small R small R. इसके अंदर हमारे पास जो कैपिटल आर कैपिटल आर है ये शो कर रहा है कि ये होमोजाइगस डोमिनेंट है तो इसका सीड का राउंड शेप होगा, और जो हमारे पास स्मॉल आर स्मॉल आर है ये हमारे पास होमोजाइगस रिसेसिव है तो हमारे पास सीड की शेप जो है वो रिंकल्ड होगी। यहाँ पर क्या है हमारे पास हेटेरोजाइगस है और यहाँ पर हमारे पास सीड की शेप राउंड क्यों होगी, क्योंकि हमारे पास जो है वो डोमिनेंट ट्रेट प्रेजेंट है, that is capital R, ठीक है। इसी तरह जब हम जो है वो सीड के कलर की बात करते हैं येलो और ग्रीन, उसको भी हम जो है वो दो डिफरेंट अलील्स के साथ शो करते हैं, capital Y and small Y. इसकी भी तीन पेयर बन सकते हैं, capital Y capital Y, capital Y small Y and small Y small Y. जब हमारे पास ये होमोजाइगस डोमिनेंट होगा तो हमारे पास येलो शेप होगी, सॉरी येलो कलर होगा। और अगर हमारे पास ये होमोजाइगस रिसेसिव होगा रिसेसिव होगा तो ये हमारे पास ग्रीन कलर देगा। अब जब हमारे पास ये हेटेरोजाइगस होगा तब भी हमारे पास ये येलो कलर ही देगा, क्योंकि इसके अंदर डोमिनेंट अलील प्रेजेंट है जो कि येलो का है, ठीक है। पहले हमने सिर्फ पढ़ा था इसके बारे में, सीड शेप के बारे में अलग से पढ़ा था हमने। अब हम पढ़ेंगे दोनों को इकट्ठे, ठीक है। यानी कि पहले जो है वो हमने मोनो हाइब्रिड क्रॉस पढ़ा था, अब हम पढ़ेंगे di hybrid cross. Di hybrid cross के अंदर क्या होता है कि हम जो है वो एक साथ दो ट्रेट्स को इकट्ठा स्टडी करते हैं। तो ऐसा क्या हुआ कि मेंडल को जो है वो दोनों ट्रेट्स को इकट्ठे स्टडी करने की जरूरत पड़ी। उसने ये असल में इस क्या कहते हैं दो ट्रेट्स को इकट्ठा पढ़ने की दौरान उसको ये बात पता चली कि हमारे पास जो जीन पेयर्स होते हैं, एक जीन पेयर के अंदर क्या है, दो अलील्स हैं, ठीक है। यानी कि अगर हमारे पास ये मैं आपको क्रोमोसोम बना के दूं इस तरह का, हमारे पास जो है वो अगर एक सेकेंड, अगर हमारे पास जो है आ, ये देखें, ये हमारे पास जो है वो एक क्रोमोसोम है, ठीक है। इस क्रोमोसोम के ऊपर हमारे पास एक अलील इधर प्रेजेंट है, एक अलील हमारे पास इधर प्रेजेंट है, एक जीन का, दूसरे जीन का अलील इधर प्रेजेंट है और एक इधर प्रेजेंट है। सपोज करें जो ये रेड वाला जीन है ये शो करता है राउंड, सॉरी जो रेड कलर का है जीन पेयर हमारे पास वो शो करता है इसका सीड की शेप, यानी कि एक राउंड है और एक हमारे पास रिंकल्ड है। दूसरा जो हमारे पास जीन पेयर है वो शो करता है कि ये हमारे पास सीड का कलर है, यानी कि एक है हमारे पास येलो और एक है हमारे पास ग्रीन, ठीक है। तो जब हमारे पास मियोसिस के दौरान जब ये सेपरेट होंगे, जब ये सेपरेट होंगे क्रोमोसोम्स, तो हमारे पास कैसे बन जाएंगे, एक ये क्रोमोसोम हो जाएगा और एक हमारे पास ये क्रोमोसोम हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर उनके जीन पेयर होंगे, यानी कि यहाँ पर कैपिटल वाई है, यहाँ पर स्मॉल वाई है, इधर हमारे पास कैपिटल आर है और इधर हमारे पास, सॉरी इधर कैपिटल आर और अगली जगह जो है वो स्मॉल are है। तो इसके अंदर अब क्या है कि इस अलील के पास जो है वो कौन सा ट्रेट है, इस अलील के पास ट्रेट है येलोनेस का और साथ में रिंकल्डनेस का। और इधर इस अलील के पास, सॉरी इस जीन के, वो इस क्रोमोसोम के पास कौन सा ट्रेट है, ग्रीन का और साथ में राउंडनेस का, ठीक है। यानी कि यहाँ पर हमारे पास अगर इस क्रोमोसोम से आगे जो फर्टिलाइजेशन होगी तो हो सकता है कि इससे जो है वो ग्रीन कलर का सीड प्रोड्यूस हो और साथ में वो राउंड भी हो। तो वो उसके इस लॉ को स्टडी करने का मकसद ये था कि जो ये जीन्स हैं ये इंडिपेंडेंटली सेपरेट होते हैं, यानी कि ये इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट होते हैं। सेग्रीगेशन का क्या मतलब होता है? सेग्रीगेशन का मतलब होता है सेपरेट होना, ठीक है। अब इसका क्या आगे फायदा, इसका क्या रीजन क्या है? इसका ये मकसद है कि हमारे पास जो येलो कलर के सीड्स हैं वो हमारे पास राउंड भी हो सकते हैं और येलो कलर के सीड्स हमारे पास रिंकल्ड भी हो सकते हैं, ठीक है। और जो ग्रीन कलर के सीड्स हैं वो भी हमारे पास राउंड भी हो सकते हैं और वो हमारे पास रिंकल्ड भी हो सकते हैं, ठीक है। ये कोई एक हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, ये कोई पत्थर पे लकीर नहीं है कि जो राउंड कलर के उनका येलो, जो राउंड शेप के उनका येलो ही कलर होगा और जो रिंकल्ड है उनका ग्रीन ही होगा। तो ये एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, ये इंडिपेंडेंट है, ठीक है। इनका कोई भी कॉम्बिनेशन जो है वो बन सकता है। तो इसको बेसिकली कहते हैं लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, कि आपके जो अलील्स हैं आपकी जीन पेयर के वो इंडिपेंडेंटली जो है वो सेपरेट होते हैं और वो इंडिपेंडेंटली जो है वो डिफरेंट उसके अंदर डिस्ट्रीब्यूट होते हैं गेमीट्स के अंदर। तो यही इसकी स्टेटमेंट भी है कि the alleles of a gene pair segregate independently from the alleles of other gene pairs. यानी कि अगर कलर का जो जीन पेयर है वो जो आपके आ, क्या कहते हैं शेप का जीन पेयर है उससे इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट होगा, उससे उसके ऊपर डिपेंड नहीं करेगा वो अपनी सेपरेशन के लिए या उसकी जो है वो आगे फर्दर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। अच्छा, इसका प्रिंसिपल क्या है कि Mendel explain that two traits, हमें दो ट्रेट्स लिए, seed shape and seed colour, they are not tied with each, वो एक दूसरे के साथ बंधे हुए नहीं है, वो अलग अलग सेपरेट होते हैं, ठीक है। और हमारे पास जो डिफरेंट ट्रेट्स होते हैं वो आगे इंडिपेंडेंटली इनहेरिट होते हैं, ठीक है। यानी कि वो ज़रूरी नहीं है कि अगर हमारे पास जो है वो एक क्रोमोसोम के पास राउंड का अलील है, राउंड शेप का अलील है, तो उसके पास येलो शेप का ही अलील होगा, हो सकता है उसके पास ग्रीन का हो, ठीक है। और इसी तरह अगर हमारे पास एक क्रोमोसोम के ऊपर अगर रिंकल्ड शेप का जब अलील है तो उसके ऊपर ज़रूरी नहीं है कि ग्रीन शेप का, ग्रीन कलर का ही अलील हो, हो सकता है उसके ऊपर येलो कलर का अलील हो। तो ये जो है वो एक दूसरे से इंडिपेंडेंटली जो है वो आगे इनहेरिट होते हैं। इसको ज़रा देख लेते हैं हम कि यहाँ पर हमने जो है वो दो ट्रू ब्रीडिंग अपने जो है ना प्लांट्स लिए। एक हमारे पास true breeding round yellow plant था और एक true breeding wrinkled green plant था, ठीक है। ट्रू ब्रीडिंग का मतलब क्या होता है कि जिसके अंदर होमोजाइगस ट्रेट होता है, ठीक है। इसके अंदर होमोजाइगस राउंड था, इसके अंदर होमोजाइगस रिंकल्ड था, इसके अंदर होमोजाइगस येलो था, इसके अंदर होमोजाइगस ग्रीन था, ठीक है। तो जो पेरेंटल जनरेशन को या जो ट्रू ब्रीडिंग जनरेशन थी उनको आपस में जो हमने क्रॉस करवाया तो हमारे पास दो डिफरेंट किस्म के गैमीट्स बने, ठीक है, capital R and capital Y and small R small Y. जब ये दोनों गैमीट्स आपस में जब कंबाइन हुए तो जो एफ वन जनरेशन थी उसके अंदर हमारे पास जितने भी सीड्स आए वो सारे क्या थे, हेट्रोजाइगस थे, यानी कि वो सारे हेट्रोजाइगस राउंड येलो थे। उनके अंदर कैपिटल आर कैपिटल आर होने की वजह से जो है वो राउंड थे और कैपिटल वाई होने की वजह से वो येलो थे। लेकिन जो दूसरा उनका अलील का पेयर था वो हमारे पास स्मॉल आर स्मॉल वाई था। तो ये क्या हुए, हेट्रोजाइगस थे, लेकिन सारे क्योंकि राउंड थे और येलो थे तो उसके अंदर डोमिनेंट जीन क्या था, कैपिटल आर और कैपिटल वाई का। तो जो एफ वन जनरेशन की जब सेल्फ फर्टिलाइजेशन करवाई हमने तो हमें पता चला कि जितने भी गेमीट्स, चार डिफरेंट किस्म के गेमीट्स बने, ठीक है, चार डिफरेंट किस्म के कॉम्बिनेशन बने, यानी कि capital R capital Y, capital R small Y, small R capital Y और स्मॉल आर स्मॉल वाई, ठीक है। ये दो हमारे पास जो है वो इसके आ, क्या कहते हैं एफ वन एफ वन के साथ जब हमने इसको क्रॉस करवाया तो इधर भी हमारे पास ये कि चार डिफरेंट गेमीट्स बने और इधर भी चार डिफरेंट गेमीट्स बने, ठीक है। तो जब इनकी आपस में हमने क्रॉस करवाया इनका जो फर्टिलाइजेशन करवाई इनकी, तो हमारे पास जो है वो डिफरेंट किस्म के कॉम्बिनेशन बन सकते थे, डिफरेंट किस्म के। तो वो आपको याद होगा, तो मैंने आपको एक स्क्वायर बना के भी बताया था, तो उस स्क्वायर का नाम होता है बेसिकली पनेट स्क्वायर, ठीक है। पनेट स्क्वायर के अंदर हम जब एक साइड के ऊपर एक पेरेंट से जो गेमीट्स आए उनको लिखते हैं और दूसरी साइड के ऊपर जो दूसरे पेरेंट से गेमीट आए हैं उनको लिखते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर ये सारे हमने जो वो लिख दिए और इधर हमने जो है सारे गेमीट्स इस साइड पे लिख दिए। अब हम इनका आपस में इंडिविजुअली क्या करेंगे, क्रॉस करवाएंगे, यानी कि देखेंगे कि इस गेमीट को जब इस गेमीट के साथ क्रॉस करते हैं तो कौन से किस्म का जाइगोट बनता है, ठीक है, यानी कि जाइगोट के अंदर कौन सी कैरेक्टरिस्टिक आती है। तो यहाँ पर हमने देखा कि होमोजाइगस डोमिनेंट कैरेक्टरिस्टिक आती है, क्यों? क्योंकि यहाँ भी कैपिटल आर है, इधर भी कैपिटल आर है, तो हमारे पास जाइगोट के अंदर भी क्या होगा, होमोजाइगस डोमिनेंट होगा और वो राउंड शेप देगा। और यहाँ पे कैपिटल वाई है, कैपिटल वाई है, तो यहाँ पर हमारे पास वो होमोजाइगस डोमिनेंट होगा और वो येलो कलर देगा। फिर इसके बनिस्बत अगर हम इधर देखें तो यहाँ पर क्योंकि कैपिटल आर और कैपिटल आर ही है तो होमोजाइगस राउंड तो होगा, लेकिन क्योंकि उसके अंदर कैपिटल वाई स्मॉल वाई है तो ये हेटेरोजाइगस हो जाएगा। तो ये क्या है हमारे पास राउंड एंड येलो, ऑल्दो जो है वो हेटेरोजाइगस है लेकिन वो येलो होगा। इसी तरह अगर यहाँ देखें कैपिटल आर कैपिटल वाई है, इधर स्मॉल आर कैपिटल वाई, तो ये हेटेरोजाइगस राउंड है और साथ में होमोजाइगस येलो। हाँ, इधर हमारे पास दोनों टोटली जो है वो heterozygous round and heterozygous yellow है। इधर अगर देखें तो यहाँ पर भी सेम वही हो रहा है जो इधर हो रहा था, ठीक है। अब जो चेंज आता है वो यहाँ पर आता है जब हमारे पास एक अलील जो है वो होमोजाइगस है और दूसरा भी अलील होमोजाइगस है, लेकिन वो डिफरेंट ट्रेट उसके लिए अलील के लिए, यानी कि उसका जो है वो ग्रीन कलर है, क्योंकि वो हमारे पास क्या है, स्मॉल वाई स्मॉल वाई। यहाँ पर भी कैपिटल आर आना था, इन्होंने गलती से मेरे ख्याल से प्रिंटिंग मिस्टेक है। तो ये capital R capital R small Y small Y, ठीक है। तो हमारे पास कैपिटल आर कैपिटल आर तो शो करता है कि ये होमोजाइगस राउंड है और small Y small Y show करता है कि ये होमोजाइगस रिसेसिव है, तो ग्रीन कलर का इसका जो है वो आ, इसकी जो है वो कलर जो है वो ग्रीन होगा। इसी तरह ये वाई, क्योंकि हमारे पास यहाँ पर दोनों जो है वो हेटेरोजाइगस हैं, तो ये हमारे पास राउंड येलो लेकिन हेटेरोजाइगस। और यहाँ पर भी उस तरह ही है कि कैपिटल आर स्मॉल आर है तो ये हेटेरोजाइगस राउंड होगा और होमोजाइगस ग्रीन होगा। यहाँ पर भी ये हेटेरोजाइगस राउंड और होमोजाइगस येलो, इधर हेटेरोजाइगस राउंड हेटेरोजाइगस येलो। इधर हमारे पास डिफरेंट हो जाता है कि यहाँ पर हमारे पास होमोजाइगस रिंकल्ड है, यानी कि अब रिसेसिव ट्रेट आ गया स्मॉल आर स्मॉल आर, तो ये हमारे पास क्या आया, रिंकल्ड का ट्रेट आ गया, होमोजाइगस रिंकल्ड। और कैपिटल वाई कैपिटल वाई है तो ये होमोजाइगस डोमिनेंट था, येलो का था, तो ये हमारे पास homozygous wrinkled and homozygous yellow, wrinkled yellow किस्म का सीड हमारे पास आ गया। इधर भी हमारे पास क्या है कि होमोजाइगस रिंकल्ड है और यहाँ पर हेटेरोजाइगस येलो, ये दो हमारे पास, ये तो जैसे पहले था वही है। इस इधर भी हमारे पास क्या है कि राउंड क्यों राउंड क्यों है, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास एक जो गैमीट का एक अलील है वो हमारे पास जो है वो कैपिटल आर है, डोमिनेंट है, तो ये हमारे पास डोमिनेंट और साथ में सॉरी राउंड और साथ में ग्रीन है। इधर हमारे पास फिर वही रिंकल्ड आ गया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये होमोजाइगस राउंड है और होमोजाइगस ग्रीन है, यानी कि अब दोनों जो ट्रेट्स हैं वो क्या हैं, होमोजाइगस रिसेसिव है। तो अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पर आपको तीन बल्कि चार डिफरेंट किस्म के जो है वो आपको यहाँ पर आउटकम मिले हैं, चार डिफरेंट किस्म के आपको ऑफ स्प्रिंग मिले हैं, ठीक है। एफ टू जनरेशन के अंदर आपको चार डिफरेंट किस्म के जो है वो सीड्स मिले हैं। उनमें से एक जो है वो क्या है, येलो राउंड है, एक है राउंड ग्रीन, एक है येलो रिंकल्ड और एक है ग्रीन रिंकल्ड। अब इनका आपस में जब हमने निकाला रेशो निकाला तो वो आता है nine ratio three ratio three ratio one. वो कैसे आता है आगे देख लेते हैं कि जब हमारे पास डाई हाइब्रिड क्रॉस होता है तो हमने जो क्रॉस करते हैं बिटवीन टू कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स, और दो ट्रेट्स कौन से थे, शेप एंड कलर। हमने जो है वो राउंड सीड्स जिनका डिनोट किया एलील आर से, वो जो कि डोमिनेंट थे, ओवर रिंकल्ड जो कि हमने डिनोट किया स्मॉल are से। फिर वही येलो को हमने कंट्रोल किया कैपिटल आर से जो कि डोमिनेंट था, और ग्रीन को हमने जो है वो स्मॉल are से। True breeding round yellow seeds capital R capital R capital Y capital Y, and true breeding small seed wrinkled जो थे और ग्रीन थे वो हमारे पास क्या थे, small R small R and small Y small Y. जब इनके दरमियान क्रॉस करवाया तो जो एफ वन जनरेशन थी हमने देखी थी वो सारी क्या थी, राउंड येलो थी लेकिन हेट्रोजाइगस थी। तो हेट्रोजाइगस जो एफ वन जनरेशन थी उनको जब सेल्फ फर्टिलाइजेशन कराया तो हमारे पास चार डिफरेंट किस्म के सीड्स आए, यानी कि चार डिफरेंट फिनोटाइप्स आए। अब जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि इसके अंदर फोर डिफरेंट फिनोटाइप्स हैं, लेकिन डिफरेंट जो है वो जीनोटाइप्स भी हो सकते हैं, ठीक है। इसके अंदर हमारे पास टोटल कितने थे, 315 राउंड येलो सीड्स आए, ठीक है। टोटल कितने आए, 315 राउंड येलो सीड्स थे, उसमें से 108 जो थे वो राउंड ग्रीन सीड्स थे, 101 जो है वो रिंकल्ड येलो सीड्स थे, और 32 जो है वो हमारे पास रिंकल्ड ग्रीन सीड्स थे। जब इसकी हमने जो है वो रेशियो निकाली तो उसकी रेशियो निकली nine ratio three ratio three ratio one. तो ये हमने जो है सारा कैलकुलेट किया था पनेट स्क्वायर से, तो हमें पता चल गया कि यहाँ पर जो है वो अगर तो ये सारे ही आ जाते क्या कहते हैं राउंड येलो और रिंकल्ड ग्रीन, तो पता चल जाता कि ये इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट नहीं होते, इंडिपेंडेंटली सेपरेट नहीं होते, यानी कि जहाँ राउंडनेस का जीन जाएगा वहीं पर ही येलो वाला भी जीन जाएगा, और जहाँ रिंकल्ड वाला जीन जाएगा वहीं पर ही सॉरी अलील जाएगा वहीं पर ही ग्रीन वाला भी अलील जाएगा। तो हमारे पास एज ए रिजल्ट क्या आता, सारे सीड्स जो है वो या तो वो राउंड येलो होते या फिर वो रिंकल्ड ग्रीन होते, लेकिन ऐसा नहीं है, वो इंडिपेंडेंटली सेपरेट होते हैं, यानी कि वो राउंड जहाँ जा रहा है अलील वहाँ येलो भी जा सकता है, वहाँ ग्रीन भी जा सकता है, और जहाँ रिंकल्ड का जा रहा है अलील वहाँ येलो भी जा सकता है और ग्रीन भी जा सकता है। तो इस तरह हमारे पास चार डिफरेंट फिनोटाइप्स बन गए ड्यू टू इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। अब आप इसी तरह अगर और मजीद जब आगे करेक्टरिस्टिक्स ऐड करते जाओगे, अगर आप फ्लावर कलर, फ्लावर शेप और प्लांट की हाइट जब सारे ऐड करते जाओगे तो ये इसी तरह जो है वो स्क्वायर आपका बड़े से बड़ा होता जाएगा और आपको उसके अंदर भी पता चल जाएगा कि कितनी कॉम्बिनेशन जो है वो बन सकते हैं। तो ये था अभी आपका Mendel's law of independent assortment. उम्मीद है कि आप लोगों को इसकी समझ आ गई होगी। अगर तो नहीं समझ आई तो फिर मंडे को आप लोगों ने मुझे दोबारा बता देना, हम इसको जो है एक दफ़ा रिव्यू कर लेंगे, एक दफ़ा रिवाइज कर लेंगे। पनेट स्क्वायर देख लें, it is a diagram that is used to predict an outcome of a particular cross और ब्रीडिंग एक्सपेरिमेंट। यानी कि क्रॉस क्या है, जब आप दो डिफरेंट प्लांट्स को आपस में जो फर्टिलाइज कराते हो उनके सीड्स को, तो आपके पास उस, उसको कहते हैं क्रॉस या उसको ब्रीडिंग एक्सपेरिमेंट भी कहते हैं। एक इंग्लिश मैथमेटिशियन था आर सी पनेट, उसके नाम के ऊपर हमने जब ये स्क्वायर का नाम रखा। ये एक चेकर बोर्ड है। चेकर बोर्ड क्या होता है, जैसे आपका चेस का बोर्ड होता है ना, बॉक्सेस बने होते हैं, उसको कहते हैं चेकर बोर्ड। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि इसके अंदर क्या है, बॉक्सेस बने हुए हैं, तो ये भी एक चेकर बोर्ड है। इसके अंदर हम जो है वो क्रॉस कर लेते हैं सारी पॉसिबल गैमीट्स का। यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि जितने भी गैमीट्स हैं इनका आपस में हमने जो है वो क्या किया, क्रॉस किया, इसको इस, इस गैमीट के साथ भी क्रॉस किया, इधर भी किया, ताकि हमें सारे पॉसिबल रिजल्ट्स जो है वो पता चल सके। ठीक है, तो वही रिजल्ट्स फाइंड आउट करने के लिए हम जो है वो पनेट स्क्वायर यूज करते हैं, ताकि सारे जितने भी आपके गैमीट्स हैं वो एक पेरेंट से जो दूसरे पेरेंट के साथ जब वो क्रॉस होंगे तो जितने भी पॉसिबल जीनोटाइप्स हैं वो हमें पता चल सके। अब आप, मैंने आपको एक बात बताई थी कि हमारे पास चार डिफरेंट फिनोटाइप्स तो मिल गए हैं, लेकिन यहाँ पर जीनोटाइप्स भी बहुत डिफरेंट है। कैसे भला? ये एक जीनोटाइप है, ठीक है, इस तरह का एक जीनोटाइप है, कैपिटल आर और कैपिटल वाई स्मॉल वाई, ये एक जीनोटाइप है। इस तरह का ढूंढने कोई और जीनोटाइप भी है, यहाँ पर है, यानी कि देखें ये दोनों जीनोटाइप्स आपस में सेम है, तो अभी कितने हो गए, दो जीनोटाइप हो गए। फिर अब ये वाला जीनोटाइप है डिफरेंट है टोटली, ठीक है, कैपिटल आर स्मॉल आर है, कैपिटल वाई कैपिटल आई, यानी कि कॉम्बिनेशन डिफरेंट हो गया। इधर भी हमारे पास कॉम्बिनेशन डिफरेंट हो गया, तो ये चार डिफरेंट जीनोटाइप्स हो गए। फिर ये एक टोटली डिफरेंट जीनोटाइप पांचवा हो गया डिफरेंट, ठीक है। ये हमारे पास क्योंकि इसके साथ सेम था तो ये हमारे पास छठा भी डिफरेंट है, यहाँ पर आपके पास गलती उन्होंने की हुई है, छठा डिफरेंट जीनोटाइप है, ये हमारे पास सेम है इससे, ये भी हमारे पास इससे सेम है, तो अभी तक कितने सिक्स है, ये भी सेम इधर, ठीक है। ये हमारे पास सेवेंथ जीनोटाइप है जो कि बिल्कुल डिफरेंट है, ये हमारे पास एट्थ बिल्कुल डिफरेंट जीनोटाइप है, ये हमारे पास नाइन्थ बिल्कुल डिफरेंट जीनोटाइप है, ये हमारे पास सेम इधर ही है, और ये भी हमारे पास सेम इसके साथ, और ये भी सेम, यानी कि नाइन डिफरेंट जीनोटाइप्स है इसके अंदर, ठीक है। जीनोटाइप्स का मतलब क्या है, जीन का जो सीक्वेंस है, ठीक है, जीन का सीक्वेंस, यहाँ पर जो जीन की कॉम्बिनेशन है वो यहाँ पर कितने नाइन डिफरेंट जीन कॉम्बिनेशन हैं, और उन नाइन डिफरेंट जीन कॉम्बिनेशन से चार आपके पास जो है वो डिफरेंट फिनोटाइप्स बनते हैं, ठीक है। चार डिफरेंट, देखिए फिजिकली अपीयरेंस उसकी क्या है, चार डिफरेंट किस्म की हो सकती है, लेकिन उनको कंट्रोल करने वाले पीछे जो है वो नाइन डिफरेंट जीनोटाइप्स हैं, ठीक है।
तो आई होप आप लोग को ये समझ आ गई होगी। इसको आप लोग जब एक दफ़ा पढ़ लीजिएगा, अपने बुक से भी रीडिंग कर लीजिएगा, और जो नहीं समझ आई वो फिर आप क्वेश्चंस जो हैं वो मंडे मुझसे पूछ लीजिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।